नमस्कार मैं हूँ गोपाल मिश्रा और अच्छीखबर.com पर आज मैं आपके साथ महात्मा गांधी के अनमोल विचार शेयर करूँगा महात्मा गांधी एक ऐसा नाम जिसे भारत ही नहीं पूरे दुनिया में किसी परचे की जरूरत नहीं सत्य और अहिंसा का पुजारी जिसने बिना शस्त्र उठाए अंग्रीजों को जुका दिया और भारत को आजाद करा दिया आईए आज हम इस महान शक्सियत के अनमोल विचारों को जानते हैं व्यक्ति अपने विचारों से निर्मित प्राडी है वह जो सोचता है वही बन जाता है हमेशा अपने विचारों, शब्दों और कर्म के पूर सामंजस का लक्ष रखें हमेशा अपने विचारों को शुद्ध करने का लक्ष रखें और सब कुछ ठीक हो जाएगा आँख के बदले में आँख पूरे विश्र को अंधा बना देगी थोड़ा सा अभ्यास बहुत सारे उपदेशों से बहतर है खुद वो बदलाओ बनिये जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं पहले वो आप पर ध्यान नहीं देंगे फिर वो आप पर हसेंगे फिर वो आप से लड़ेंगे और तब आप जीत जाएंगे खुशी तब मिलेगी जब आप जो सोचते हैं जो कहते हैं और जो करते हैं सामनजस्य में हो जब तक गलती करने की स्वतंदरता ना हो तब तक स्वतंदरता का कोई अर्थ नहीं है मैं मरने के लिए तयार हूँ पर ऐसी कोई वजह नहीं है जिसके लिए मैं मारने को तयार हूँ मेरा धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित है सत्य मेरा भगवान है अहिंसा उसे पाने का साधन मेरा जीवन ही मेरा संदेश है साथ घंगोर पाप काम के बिना धन अंतरात्मा के बिना सुख मानवता के बिना विज्ञान चरित्र के बिना ज्यान सिध्धान्त के बिना राजनीती नैतिक्ता के बिना व्यापार और त्याक के बिना पूजा मैं किसी को भी अपने गंदे पाओं के साथ मेरे मन से नहीं गुजरने दूँगा मेरी अनुमती के बिना कोई भी मुझे ठेज नहीं पहुचा सकता पाप से घृड़ा करो, पापी से प्रेम करो तुम जो भी करोगे वो नगन्य होगा लेकिन यह जरूरी है कि तुम वो करो आप मुझे जंजीरों में जकर सकते हैं, यातना दे सकते हैं यहां तक कि आप इस शरीर को नस्ट कर सकते हैं लेकिन आप कभी भी मेरे विचारों को कैद नहीं कर सकते जिस दिन प्रेम की शक्ती, शक्ती के प्रेम पर हावी हो जाएगी, दुनिया में अमन आ जाएगा हो सकता है, आप कभी न जान सकें कि आपके काम का क्या परणाम हुआ लेकिन यदि आप कुछ करेंगे नहीं, तो कोई परणाम नहीं होगा तो दोस्तों ये थे महात्मा गांधी के अनमोल विचार, उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा होगा कृप्या इस वीडियो को लाइक करें, इस पर कमेंट करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ हमारा ये चैनल सब्सक्राइब करना ना भोलें, आज अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद